अस्सलामुअलैकुम everyone, how are you all बच्चों? I hope you all are fine. Okay, so last period में बेटा हमने एक चैप्टर स्टार्ट किया था। चैप्टर का नेम था बेटा हमारा Neha's alarm clock. Okay, so Neha की जो अलार्म क्लॉक थी बेटा वही सुन के नेहा क्या है सुबह में उठती थी मॉर्निंग में। ओके, लेकिन उसने क्या किया, एक विश की कि मेरी अलार्म क्लॉक क्या हो जाए, बंद हो जाए या मुझे ये उठाना ही बंद कर दे। तो फिर क्या हुआ था उस दिन कि नेहा की अलार्म क्लॉक क्या हो गई, वहाँ से फॉल हो गई। फॉल मीन्स वहाँ से गिर गई, जिसकी वजह से उसकी अलार्म क्लॉक बंद हो गई और उसको उठाने वाला अब अला, अला, वो अब अलार्म क्लॉक के थ्रू अब नहीं उठ रही थी। उसके बाद क्या हुआ, सी हमने देखा कि वो बर्ड्स थे, वो बर्ड्स उसको उठाने आए। ओके, सो इस तरह से नेहा को आँख खुल गई। ओके, तो नेहा फिर भी चाहती थी कि बर्ड्स दूसरे दिन से ना आए, तो वैसा ही हुआ, नेहा की वो विश भी पूरी हो गई और बर्ड्स नहीं आए। और लास्ट में क्या हुआ कि उसको उठाने कौन आया, सन आया। ओके, सन मीन्स सूरज। तो सूरज के, सूरज क्या है, वो सूरज आया और उसने आके उसको नेहा को बिग स्माइल दी। तो इस तरह से नेहा फिर से उठ गई। Now will see further. Neha, oh my eyes, now it's the sun waking me up, why can't he let me be. Okay, अब नेहा ने कौन सी विश कर दी बच्चों कि पहले अलार्म क्लॉक वाली, फिर बर्ड्स वाली। ओके, अब नाव क्या हुआ, अब उसको उठाने वाला कौन था, सन था। तो अब नेहा ने विश कर दी कि अब मुझे भी, अब ये मुझे भी सोने नहीं दे रहा है, तो अब ये, अब ये भी शायद ना निकले, like this. Okay, now even this of wish of Neha's comes true. Next morning the sun is behind the clouds, so Neha snores till she hears her mother's voice. Okay, so ये विश भी क्या हो गई बच्चों, वो क्या चाहती थी कि उसको सन आके उठाए नहीं, सूरज नहीं निकले, like this. Okay, so Neha की ये विश भी कम कंप्लीट हो गई बेटा, ट्रू हो गई। ओके, सो नेक्स्ट मॉर्निंग क्या हुआ, next morning the sun is behind the clouds. तो अब क्या हो गया बेटा, जैसे अभी हमारा बारिश का मौसम चलता है, ओके, तो आप लोग आसमान में देखोगे स्काई में तो बादल छा जाते हैं, तो ऐसे ही बादल वहाँ पे क्लाउड्स थे। ओके, सो क्लाउड्स के पीछे वो सन क्या है, छुप गया था। So Neha snores till she hears her mother's voice. तो नेहा क्या है, फिर जब तक, तब तक सो रही थी जब तक उसकी मदर ने आवाज़ नहीं दी। Okay, mother wake up sleepy head, you will miss the bus. Okay, so उसकी मदर, जैसा कि हम लोग बेटा हमारे बच-, हम लोग सुबह में उठते हैं तो हमको हमारे पापा या मम्मी जो भी है बेटा मॉर्निंग में उठाते हैं, वैसे ही नेहा को भी उसकी मदर ने उठाया कि सु-, उठो, अब क्या हो गई, सुबह हो गई है, नहीं तो तुम क्या करोगे, स्कूल की बस मिस कर दोगे। Neha, oh no, why does mother have to wake me up. Okay, so अब नेहा क्या हो गया, नेहा क्या हो गई बेटा, ये सुन के नाखुश हो गई। ओके, सो उसने क्या क्वेश्चन किया कि अब मुझे मदर को ही क्यों उठाना था, like this. Narrator, There is no escape now. Neha gets up and gets ready. Narrator ने बोला अब क्या है, अब बचने का, स्केप करने का कोई भी तरीका नहीं है, बचने का कोई भी तरीका नहीं है। नेहा गेट्स अप और रेडी हो जाओ, गेट अप हो और रेडी हो जाओ। Can you imagine what happens the next day? Okay, सब आप लोग इमेजिन कर सकते हैं बेटा। देखो कि तीनों तीन विश जो थी नेहा की ट्रू हो गई थी। First alarm clock, then birds and the third one is sun जो है नहीं निकले। सो लाइक this. तो नेक्स्ट डे क्या हुआ, Neha wakes up with a start. Her watch says it is six o'clock. She she calls out to her mother. Okay, तो नेहा अब क्या हो गई, नेक्स्ट डे क्या हुआ, नेक्स्ट मॉर्निंग वो छः सिक्स ओ क्लॉक को उठ गई और उसके बाद उसने क्या किया, अपने रेगुलर रूटीन टाइम पे उठी और उसने अपनी मदर को आवाज़ दी, नेहा माँ who woke me up today. और उसने अपनी मदर का आवाज़ दे के पूछा कि माँ who woke me up today, मुझे किसने उठाया आज। So narrator mother smiles. Okay, so mother ने क्या किया, उसको smile the. Mother who else, you of course. Okay, so उसने क्या बोला उनकी मदर ने कि तुमको खुद ने ही खुद को उठाया है। Okay, Neha but I was sleeping, how could I. Neha सोच रही थी कि मैं तो सो रही थी, तो मुझे मैं खुद ही कैसे उठा सकती हूँ। Mother now tell me why do you eat your lunch every day at one in the afternoon. तो उसकी मदर ने सामने से क्वेश्चन किया कि now tell me. Okay, so अब उसने उन्होंने क्वेश्चन किया कि क्यों तुम रोज़ एक बजे आफ्टरनून में अपना लंच खाती हो, खाना खाती हो। नेहा I feel hungry. तो नेहा ने क्या बोला कि जब मुझे भूख लगती है, ओके, सो वो लंच करती है, जैसा कि हम लोग भी करते बच्चों, सभी लोग। ओके, सबका अलग अलग टाइम है, कोई एक बजे खाता है बेटा, तो कोई दो बजे, तो कोई तीन बजे। Okay, like this. Now mother why do you sleep at nine at nine every night. Okay, so अब उसकी मदर ने पूछा कि तुम रात को नौ बजे क्यों सो जाती हो। Neha because I feel sleepy. तो उसने क्या बोला कि मुझे नींद आती है इसलिए वो सो जाती है। Mother there is a clock inside you which tells you when to eat, when to sleep and when to wake up. Okay, so अब उसकी मदर ने बोला कि तुम्हारे अंदर भी एक क्लॉक है, ओके, जो हमको बताती है कि हमको कब उठना है, कब सोना है, कब खाना है। ओके, फॉर एग्जांपल बेटा जब हमको सुबह उठते हैं तो हम सबको भूख लगती है। ओके, तो हम सब क्या करते हैं, फर्स्ट सुबह उठ के ब्रेकफास्ट करते हैं। ओके, वैसे ही जब दोपहर का टाइम होता है तो हमको भूख लगती है, तो कोई हमको बताने नहीं आता है कि आपकी मदर नहीं बोलते कि खा लो या फादर नहीं बोलते, जब भी भूख लगती है तो आप खुद मदर को बोलते हो, बोलते हो कि अम्मी खाना दो या अब्बा जो भी है आपके साथ में, ओके, हमको खाना चाहिए, भूख लगी है, like this. Okay, so Neha oh oh I better rush now, I don't want to miss the bus. तो नेहा समझ गई कि हाँ ऐसा ही होता है, अब मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, like this. Okay, so Neha अब क्या हो रही थी, आ, जल्दी कर रही थी, क्यों? क्योंकि वो अपनी बस मिस नहीं करना चाहती थी। Mother relax, today is Sunday. अब उसकी मदर ने क्या बोला कि रिलैक्स हो जाओ, आज संडे है। तो संडे के दिन क्या होता है बेटा हमारा, स्कूल्स की छुट्टी होती है। ओके, सो लाइक this. तो नेहा क्या हो गई बेटा, हर रोज़ वो सिक्स ओ क्लॉक डेली उठती थी, तो उसका एक रूटीन बन गया। तो उसके, उसके अंदर की जो अलार्म क्लॉक थी या उसके अंदर जो भी था बेटा, उसको क्या है, उसने इंक्वायर कर दिया या उसको बता दिया कि अब तुमको आज भी उठ जाना है। तो इस तरह वो संडे को भी सिक्स ओ क्लॉक को उठ गई। Neha O O O. Okay, so like this our chapter is finished over here. So यहाँ पे बच्चों यही बताया गया है कि हमको है हमारे जो भी काम जो है बच्चों, जो भी वर्क है हमारे टाइम के साथ कर लेना चाहिए, उसमें कभी भी देर नहीं करनी चाहिए। ओके, फॉर एग्जांपल आप लोग कोई भी काम करो, फॉर एग्जांपल आप अपना लेसन ही ले लो, होमवर्क ले लो, होमवर्क भी हमको हमारे टाइम पे कर लेना चाहिए। जैसे हम खाना टाइम पे खाते हैं, सुबह स्कूल के अंदर टाइम से जाते हैं, अभी तो स्कूल्स बंद है, फिर भी जब भी हम रेगुलर स्कूल खुलेगी तब हम रेगुलर टाइम से जाएंगे। ओके, सो इस तरह से हमको हर काम क्या है रेगुलरली टाइम पे कर लेना चाहिए। ओके, नाउ ये chapter over here is finish बच्चों। इंशाल्लाह in the next period we will continue, okay, through the new topic. Till then अल्लाह हाफिज़।